हाई फ्रेंड्स मैं हूँ रानू रजा आज हम कोई कोकिंग नहीं करेंगे आज हम बनाएंगे एक अच्छा सा व्लॉग आज हम घुमाएंगे आपको देहरादून का फेमस प्लेस एफराई यह देहरादून आइस बीटी से 7 किलो मीटर की दूरी पर है और अच्छी से 30 मिट इसे यहां तक पॉस्ण में हमें लगा है और हमने एंटी कर लिए हैं यह इंटी कर भी सिर्फ 15 रुपीस का है और देखि बाकीज अहला का हीजहें इंटीट हैं यह जो बंगने दिखynn करफ रह और हैं यहां टूरिस्ट बहुत जादा आते हैं यहां अखिने के लिए तो लोकल लोग भी बहुत आसानी से आ जाते हैं और टोरिस्ट भी ये देखी कितना खुबसुरत हैं सामने एफराई दिख रहे हैं इस साइड से रोड शायद बंद है तो हम पीछी की साइड से जाएंगे ये देखे हमें सामने एफराई दिखने लगी है तो हम इसको अंदर से जाकर भी इसका नजारा करेंगे तो यह हमने गाड़ी पार्प कर दी है अब हम आ चुके हैं बच्ची भी हमारे गाड़ी से उतर चुके हैं इंजॉय कर रहे हैं चलिए एंट्री करते हैं यहां से हमने एंट्री की है यह देखे सिबसे पहले हमने फैमली की पिक्स ली है और यहां जो भी आता है यहां पर पिक्स जरूर लेता है यहां की फोटो बफात अच्छी आती है देखे से कितनी खूफसरती से मैंटेंग किया है और हम्यूजिम भी है तो आज हम थोड़ा सा ही कवर करेंगे चारतर बहुत बढ़ा ग्राउंड है इसे फूरी हर्याली है चारतर पेड है ग्रीन ग्रीन बहुत अच्छा बहुत ठंड़ ठंडा महसुस हो रहा है और यहां सब सभी लोग यहां अच्छे सिफ फोटोग्राफी करते हैं और यहां फिल्मों की भी शुटिंग हो चुकी है और यह देखने बहुत भी खुपसूरत है यह देखे यह पूरा एफराई का नजारा है हम भी देखिये कितने मज़े से यहां इंजॉए कर रहे बच्चे अलग खेल रहे हम लोग दोनों अलग इंजॉए कर रहे हैं यहां आकर इतना अच्छा लगा था बहुत चारो थरफ ठ्ठडा ठ्ठडा व्यू बहुत खपसूरत है और बहुत ही मन को शान्थी मिलती है बहु मिनार बनी हुए बहुत ही खुपसूरत है तो दूर दूर से लोग आकर यहां इन मिनारों के नीचे फोटो अपना शोट करते हैं तो लोग यह मेरा आपको पसंद आया है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ